हाल ही में भारतिय नौसेना की नाम एक एतिहासी कुपलब धिदर्ज हुई है जिसमें स्वदेशी विमान वाहक पोथ आईनस विक्रांथ पर मिग 29 की सफलता पूर्वक लैंडिंग हुई मिग 29 की अलावा स्वदेशी LCA नौसेना ने भी भारत में निर्मित विमान वाहक पोथ आईनस विक्रांथ पर अपनी पहली लैंडिंग की इसने स्वदेशी विमान वाहक को डिजाइन, विक्सित, नर्मान और संचालित करने की भारत की क्षमता का प्रदर्शन किया वहीं पीम नरींद्र मोधी ने भी विमान वाहक पोथ आईनस विक्रांथ पर स्वदेशी LCA नौसेना और मिक 29 की जट विमानों की अतिहासिक लैंडिंग की सराहना करते हुए कहा कि आद्मी निर्भरता की दिशा में प्रयास पूरे जोर्शोर से जारी है बता दें कि ये देश के रक्षा तंत्र के लिए एतिहासिक उपलब्दी है कि पहली बार Aeronautical Development Agency यानी ADA और हिंदुस्तान Aeronautics Limited यानी HAL द्वारा स्वदेशी रूप से डिजाइन और निर्मित प्रोटोटाइप विमान का परीक्षन एक स्वदेशी विमान वाहक पर सफल पूरवक किया गया है इसके अलावा INS विक्रांथ पर MIG-29 की लांडिंग भी एक महत्वपूर्ण उपलब धीमानी जा रही है क्योंकि ये स्वदेशी वाहक के साथ विमान के सफल एकी करन को चिहनित करता है और साथ ही नौसेना की लड़ाकों तैयारी को और बढ़ाता है गौतलब है कि एक विमान वहाक उद्धपोत का उद्पादन करिणे में भारत की आत्म निरभटा का ये प्रदर्शन, देश की रक्षा, स्वदेशी करन का रिक्रमों और मेके निंजी अभियान को और मजबूत करेगा लगभग 20,000 करोर रुपए की लागत से नर्मित आयनस विक्रांत में फिछले मही ने अपने चौथी और अंतिम चरण के समुद्री परीक्षडों को सफलता पूरवक पूरा किया इस जहाज में 2300 से भी ज्यावा जिब्बे हैं जिन्हें लगभग 1700 लोगों के चालक दल के लिए डिजाइन किया गया है जिसमें महीला अधिकारियों को समायोजित करने के लिए एक विशेश केविन भी शामिल है आइनस विक्रांट की अधिक्तम गती लगभग 28 समुद्री मील है और लगभग 1500 समुद्री मील की सहन शक्ती के साथ 18 समुद्री मील की परिभ्रमन गती है वहीं विक्रांट के नर्मान के साथ भारत उन्चुनिंदा देशों के समुद्री में शामिल हो गया है जिनके पास स्वदेशी रूप से एक विमान वहक पोत का डिजाइन और नर्मान करने की विशिश्ट च्छमता है फिलाल इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए सब्स्ट्राइब करें इंडिया पबलिक खबर के यूट्यूब चानल को और बेल आइकन दबाना बिलकुल ना भूले